नमस्कार दोस्तों, UTV news 24 की एक और शानदार वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज बहुत ही धमाकेदार मुकाबला खेला गया। जब दोस्तों लगभग मैं आपको बता दूं 8 महीने के बाद कोरोना वायरस के बाद पहला इंटरनेशनल मुकाबला खेला है भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के साथ, जहां पर दोस्तों भारतीय टीम बिल्कुल बेकार नजर आई। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इस मुकाबले को 66 रन से अपने नाम कर लिया, तो वहीं भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा। सो अगर आप भी भारतीय टीम के बहुत ही बड़े फैन हो और आप भी जानना चाहते हो भारतीय टीम की हार का कारण, और दोस्तों आप भी पूरा हाईलाइट जानना चाहते हो इस मैच का, तो इस वीडियो को एक लाइक कर लीजिए और देखते रहिए। दोस्तों पहले मैं आपको जानकारी के लिए बता देता हूं कि ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पहले टॉस जीतने के बाद बल्लेबाजी करने का फैसला कर लिया और इनका यह फैसला बिल्कुल सही साबित हुआ। जब दोस्तों कप्तान डेविड वार्नर ने 76 गेंदों का सामना करते हुए 69 रन की विस्फोटक पारी खेली, तो वहीं दोस्तों सबसे ज़्यादा रन जो लगाए हैं वो लगाए हैं एरन फिंच ने। जब दोस्तों एरन फिंच ने 124 गेंदों का सामना करते हुए 114 रन लगाए, तो वहीं स्टीवन स्मिथ ने भी 66 गेंदों का सामना करते हुए 105 रन की शतकीय पारी खेली। और उसके बाद दोस्तों मैक्सवेल ने भयंकर तरीके से 19 गेंदों का सामना करते हुए 45 रन की पारी खेली। और उसके बाद दोस्तों लबुशाने ने यहाँ पे 2 गेंदों का सामना करते हुए 2 रन लाए, तो वहीं दोस्तों एलेक्स कैरी ने 13 गेंदों का सामना करते हुए 17 रन और अंत में पेट कमिंस ने नाबाद 1 गेंद का सामना करते हुए 1 रन लगाया है। और इस तरीके से देखते हुए टीम ऑस्ट्रेलिया ने 6 विकेट गंवाने के बाद 50 ओवर में 374 रन का पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा कर दिया भारतीय टीम के सामने। टीम इंडिया की ओर से सबसे ज्यादा विकेट मोहम्मद शमी ने चटकाए। मोहम्मद शमी ने अपने 10 ओवर में 59 रन देने के बाद 3 विकेट चटकाए। तो वहीं दोस्तों जसप्रीत बुमराह केवल 1 विकेट लेने में कामयाब रहे। तो वहीं दोस्तों नवदीप सैनी ने भी 1 विकेट लिया है। तो वहीं दोस्तों यजुवेंद्र चहल ने भी 1 विकेट चटकाया है। और दोस्तों भारतीय टीम को 50 ओवर में 375 रन बनाने थे। जब दोस्तों 375 रन बनाने थे भारतीय टीम को, जहां पर दोस्तों भारतीय टीम की ओर से ओपनिंग करने के लिए आए थे मयंक अग्रवाल के साथ शिखर धवन। मगर दोस्तों भारतीय टीम की ओर से कोई भी बल्लेबाज ज्यादा कुछ कमाल नहीं कर पाया। मयंक अग्रवाल केवल 22 रन बना पाए 18 गेंदों का सामना करते हुए। हालांकि शिखर धवन ने विस्फोटक पारी खेली, 86 गेंदों का सामना करते हुए 74 रन बनाए। और उसके बाद दोस्तों कप्तान Virat kohali कप्तानी वाली पारी नहीं खेल पाए, मात्र 21 गेंदों में 21 रन बना पाए। तो वहीं दोस्तों श्रेयस अय्यर केवल 2 रन बना पाए, केएल राहुल केवल 12 रन। हालांकि हार्दिक पांड्या ने 76 गेंदों का सामना करते हुए 90 रन की विस्फोटक पारी खेली। उसके बाद दोस्तों रविंद्र जडेजा ने 25 रन, नवदीप सैनी ने 29 रन, मोहम्मद शमी ने 13 रन। और इस तरीके से देखते हुए 8 विकेट गंवाने के बाद 50 ओवर में टीम इंडिया मात्र 308 रन बना पाई। इस मैच को ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 66 रन से अपने नाम कर लिया, जो कि दोस्तों पहला वनडे मैच था। तो देखना ये होगा कि दूसरा वनडे मुकाबला कौन सी टीम जीत पाएगी, ऑस्ट्रेलिया की टीम और दोस्तों भारतीय टीम। तो ऐसा अगर आप भी भारतीय टीम को सपोर्ट करते हो और आप भी चाहते हो कि भारतीय टीम दूसरे वनडे मुकाबले को अपने नाम कर ले और दोस्तों उसके साथ तीसरे वनडे को भी अपने नाम कर कर इस सीरीज को अपने नाम कर ले। तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Cricket की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना भी ना भूलें। तब तक के लिए अपने ख्याल रखिए, देखते रहिए UTV news 24।